हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे आपका साइकोलॉजी का, यानी कि शिक्षा मनोविज्ञान का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो कि आपका कोलबर्ग की थ्योरी, जो कि मैंने आपको लास्ट में कुछ आठ इंपॉर्टेंट टॉपिक बताए थे कि ये आठ इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर आपने कर लिए तो आपका CTET क्लियर होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो उसमें आपकी एक थ्योरी भी थी, कोलबर्ग की थ्योरी, वाइगोत्स्की की थ्योरी और जिन पियाजे की थ्योरी, जिसमें से मैंने आपको जिन पियाजे की थ्योरी तो करवा दी थी, लेकिन कोलबर्ग की थ्योरी और वाइगोत्स्की की थ्योरी जो थी वो मुझसे मिस हो गई थी। और कई बच्चे बार बार कमेंट भी कर रहे थे कि सर कोलबर्ग की थ्योरी और वाइगोत्स्की की थ्योरी मिल नहीं रही है, तो मैंने भी ध्यान नहीं दिया ये दो मेन इंपॉर्टेंट थ्योरी मिस कैसे हो गई। ओके, तो उसी से रिलेटेड आज हम बात करेंगे कोलबर्ग की थ्योरी, जो कि मोरल डेवलपमेंट जिसे कहा जाता है या फिर नैतिक विकास का सिद्धांत भी कहा जाता है। ओके, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का अपना टॉपिक क्या है, तो आज का अपना टॉपिक लिख लीजिए कि कोहलबर्ग थ्योरी ऑफ moral development, जिसे आप हिंदी में कोलबर्ग के सिद्धांत में नैतिक विकास भी कहते हो। ध्यान रखिएगा, नैतिक विकास का सिद्धांत जो दिया था वो किसने दिया था, कोलबर्ग ने ही दिया था। डायरेक्टली कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, बच्चों को ये नाम तो याद रहता है कि कोलबर्ग का सिद्धांत, लेकिन ये नहीं पता होगा होता कि उसके सिद्धांत का नाम क्या था। तो उसके सिद्धांत का नाम क्या था, मोरल डेवलपमेंट, यानी कि नैतिक विकास। ओके, पहला क्वेश्चन तो ये हो गया। अब ये जो नैतिक विकास था, ये सरल शाब्दिक शब्द में यानी कि समझने की कोशिश करी जाए कि नैतिक विकास होता क्या है। तो देखो, समाज के नियम, आदर्श एवं मानक के अनुसार अपनी स्वतंत्रता को नियंत्रित करना नैतिक विकास कहलाता है। ये तो होगी शाब्दिक अर्थ, लेकिन बच्चों को अभी भी समझ में नहीं आया तो सरल भाषा में समझाने की कोशिश करता हूं कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक सेब है, उस सेब को या तो आप अकेला खा सकते हो या फिर अपने दोस्तों के साथ मिल बांट कर खा सकते हो। अगर आपने दोस्तों के साथ मिल बांट कर खाया तो आप में नैतिक विकास का गुण है, अगर आपने अकेला खा लिया तो आपने स्वार्थी प्रवृत्ति अपनाई। या फॉर एग्जाम्पल आप रोड पर एक आदमी को चलते हुए देख रहे हो जो कि काफी मोटा थुलथुला है और आपने उसे बोल दिया देख कैसे सांड की तरह चल रहा है, तो वहां पर आपका जो था, आपने जो बोला ना वो आपकी नैतिकता को दर्शाता है। ओके, तो अगर आपने ऐसा बोल दिया तो आपके अंदर नैतिक विकास का गुण नहीं था। अगर आप वहां पर चुप रहे, उसका कुछ ऐसी बात नहीं करी, नॉर्मल उससे बात करी जैसे अन्य व्यक्ति से करते हो, तो वो क्या कहलाएगा, आपका नैतिक विकास ही कहलाएगा। ओके, तो ये पॉइंट थे, इसके समझने की कोशिश करिएगा, बिल्कुल सिंपल भाषा में मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। अब ये जो कोलबर्ग था ना, इसने ना अपनी पूरा का पूरा एक सिद्धांत के लिए एक पूरी की पूरी कहानी रची थी बच्चों के सामने, तो उससे कई बार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही होगा कि वो जो कहानी रची गई थी ना, वो कोलबर्ग ने किसके सामने रची थी। तो ध्यान रखिएगा, कोलबर्ग ने आपने 10 से 16 वर्ष, उसने क्या चुना था, 10 से 16 वर्ष के लड़कों के सामने कहानी के माध्यम से नैतिक दुविधा प्रस्तुत की। अब जो नैतिक दुविधा थी, जो कहानी थी, वो कहानी के बारे में भी अभी बात करेंगे। अभी बस इतना ध्यान रखिएगा कि कोलबर्ग ने जो करा था ना, वो 10 से 16 वर्ष के लड़कों के सामने, ओके, 10 से 16 वर्ष उनकी उम्र थी। लड़कों के सामने उन्होंने कहानी के माध्यम से उनके सामने नैतिक दुविधा प्रस्तुत की थी और लड़कों के प्राप्त उत्तरों के आधार पर उन्होंने अपना नैतिक विकास का सिद्धांत प्रस्तुत किया था। अब लड़के जो थे वहां से यानी कि जो नैतिक दुविधा थी उससे बाहर निकलने के लिए उन्होंने किस चीज का सहारा लिया था? नैतिक तर्क का सहारा लिया था। ओके, कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि दुविधा से निकलने के लिए बच्चे ने किस चीज का सहारा लिया था, तो नैतिक तर्क का, मतलब अपने जो उसका अंदर का व्यवहार होता है, नैतिकता होती है, उसको सोच समझकर उसने उससे बाहर निकलने की कोशिश करी। ओके, और इसी के अनुसार जो कोहलबर्ग था उसने अपने नैतिक विकास के सिद्धांत के अंदर तीन स्तर और छह अवस्थाओं का वर्णन किया है। मतलब कोहलबर्ग ने यह कहा था कि नैतिक विकास का जो सिद्धांत होता है वो तीन स्तर यानी कि तीन लेवलों में और छह अवस्थाओं में, मतलब छह स्टेजेस में पूर्ण होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि कोहलबर्ग का जो सिद्धांत दिया था नैतिक विकास का सिद्धांत, उसमें कितने स्तर और कितनी अवस्थाएं थी, मतलब कितने लेवल और कितने स्टेजेस थी, तो ध्यान रखिएगा तीन लेवल थे और छह अवस्थाएं थी। ओके, स्तर थे। वो कौन-कौन से थे उनके बारे में पूरे विस्तारित से बात करेंगे, लेकिन अभी बात कर लेते हैं कि वो जो लड़कों के सामने उसने कहानी प्रस्तुत की थी ना, वो कहानी कौन सी थी। ओके, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कहानी थी क्या जिसके सामने उसने प्रस्तुत किया था उसने बच्चों के सामने। तो दोस्तों कहानी ये थी कि एक हैंस नाम का व्यक्ति था, ध्यान रखिएगा, एक हैंस नाम का व्यक्ति था, उसकी वाइफ थी जो कि कैंसर से क्या कर रही थी, वो जूझ रही थी, मतलब काफी बीमार थी। तो बीमार होने के कारण उसको हॉस्पिटलाइज किया गया, मतलब हॉस्पिटल में उसको भर्ती किया गया। और हॉस्पिटल में भर्ती करने के बाद जब उसकी कुछ दवाइयों की जरूरत पड़ी उसकी वाइफ को, तब डॉक्टर ने कहा कि ये दवाइयां जो हैं वो हॉस्पिटल के अंदर नहीं है, तो आप बाहर जाकर किसी केमिस्ट की शॉप से ले आओ। तो हैंस गया बाहर किसी केमिस्ट की शॉप पर और आसपास जितनी भी केमिस्ट की शॉप थी ना, वो दवाइयां कहीं पर भी नहीं मिली उसको। ओके, लेकिन एक केमिस्ट लास्ट में उसको एक ऐसा मिला जहां पर वो दवाई मिल गई, लेकिन उस दवाई का जो रेट था वो था पचास डॉलर, लेकिन वो केमिस्ट वाला जो ले रहा था उसके चार गुने ज्यादा पैसे ले रहा था, मतलब दो सौ डॉलर मांग रहा था उसके। तो हैंस ने कहा कि दवाई तो पचास डॉलर की है, तो उस केमिस्ट वाले ने कहा आपको चाहिए तो आप लीजिए, नहीं चाहिए तो कोई बात नहीं। तो हैंस को जरूरत थी उस दवा की, लेकिन वो जो केमिस्ट वाला था वो क्या कर रहा था, वो धांधली कर रहा था। लेकिन हैंस ने उससे कहा कि सर मेरे पास अभी सौ डॉलर है, आप ये रख लीजिए, सौ डॉलर मैं आपको बाद में आकर दे दूंगा, अभी मुझे दवाई की जरूरत है तो मुझे दे दीजिए। तो केमिस्ट वाले ने कहा नहीं, अगर आपको दवाई चाहिए तो दो सौ डॉलर दीजिए, नहीं तो आप जा सकते हो। तो हैंस के पास पैसे तो थे नहीं, तो वो वहां से चला गया। तो उसने क्या करा, रात में वो आराम से गया, केमिस्ट की दुकान का ताला तोड़ा और वो दवाई चुराकर वहां से वो ले गया। ओके, तो ये पूरी की पूरी कहानी थी और इसी कहानी के माध्यम से बच्चों के सामने पूरी की पूरी दुविधा प्रस्तुत की और अलग-अलग स्तरों में बांटकर बच्चों से कहा गया कि कौन सही था या कौन गलत था। ओके, तो इसी कहानी के माध्यम से इसको तीन लेवल यानी कि आपके तीन स्तरों के और आपके छह अवस्थाओं यानी कि छह स्टेजेस में इसको बांटा गया। चलिए अब उन लेवल और उन अवस्थाओं के बारे में बात कर लेते हैं, आखिर है क्या वो। तो पहला लेवल जो था वो था आपका पूर्व परंपरागत स्तर, जिसे प्री कन्वेंशनल लेवल भी कहा जाता है। ओके, इसके अंतर्गत जो आते थे बच्चे, उन बच्चों की उम्र रखी गई जीरो से लेकर नौ वर्ष, यानी कि जो जन्म से लेकर नौ वर्ष के व्यक्ति थे, बच्चे थे, उनको इस अवस्था के अंदर रखा गया। और इस अवस्था में कई बार आप डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है कि बच्चे के अंदर जो अभिप्रेरणा थी या नियंत्रण था वो कैसा था। तो ध्यान रखिएगा, इस स्टेज के अंदर, इस लेवल के अंदर जो अभिप्रेरणा थी बच्चे के अंदर, मोटिवेशन था, वो कैसा था, बाहरी रूप का था। मतलब उसको जो अभिप्रेरणा मिल रही थी, मोटिवेशन मिल रहा था, वो बाहर किसी दूसरे व्यक्ति से, किसी और चीज से मिल रहा था। और नियंत्रण मतलब उस बच्चे के ऊपर जो कंट्रोल था वो भी किसी और का था, उसका खुद का नहीं था अपने ऊपर कंट्रोल। ओके, ध्यान रखिएगा इस अवस्था के अंदर। और इस स्टेजेस की बात करी जाए तो इस स्तर में बच्चे को नैतिक नियम का ज्ञान नहीं होता। इसमें दो अवस्थाएं आती हैं। देखो, पहला स्तर है आपका, पहला लेवल है आपका पूर्व परंपरागत स्तर, और इसी के अंदर आपकी दो अवस्थाएं आती हैं। कौन-कौन सी दो अवस्थाएं आती हैं? पहला दंड आज्ञा पालन अभिमुखता और दूसरा साधनात्मक संपेक्ष अभिमुखता। ओके, ये दोनों के दोनों जो आपकी अवस्थाएं आती हैं वो इसी आपके लेवल के अंदर आती है। ओके, चलिए अब इन दोनों को मैं समझाने की कोशिश करता हूं मैं आपको, और ध्यान रखिएगा इसमें बच्चों के नैतिक नियमों का उनको ज्ञान बिल्कुल भी नहीं होता, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं जन्म से लेकर नौ वर्ष के, यहाँ पर अभिप्रेरणा भी बच्चे को बाहर से मिलती है और उनके ऊपर जो कंट्रोल होता है वो भी उनका बाहर का होता है, चाहे वो टीचर का हो, पेरेंट्स का हो, समाज का हो, किसी का भी हो, वो दोनों रूप से बाहरी रूप से कंट्रोल होते हैं। ओके, तो इसके अंदर जो पहली अवस्था आती है वो आती है आपकी दंड आज्ञा पालन अभिमुखता, मतलब पनिशमेंट की बात करी जाती है यहाँ पर। अगर सरल शाब्दिक शब्द में बात करी जाऊं तो देखो, दंड से बचने के लिए या फिर किसी चीज का आज्ञा पालन करने के लिए वो बच्चा क्या करता है, उस काम को कर देता है। फॉर एग्जाम्पल, जब हम छोटे थे तो हम किसी की भी बात मान लेते थे। क्यों? क्योंकि हमें वहां डर लगा रहता था कि कोई हमें किसी प्रकार के पिटाई ना कर दे, पनिश ना कर दे, या फिर कोई किसी चीज के लिए हम वहां पर क्या कर सकते थे, दंड से बचने के लिए कोई कार्य कर देते थे। अगर आपको सरल शाब्दिक शब्द में बात करी जाए तो गन पॉइंट पर रखकर काम करवाना। अगर आप किसी को गन पॉइंट पर रखोगे तो वो काम कर देगा ना, मना तो नहीं कर सकता ना वो। तो वो ही आपका इसके अंदर आपका आता है कि दंड आज्ञा पालन अभिमुखता ऐसी अवस्था होती है जिसमें जो बच्चा होता है वो दंड से बचने के लिए सभी आज्ञा का पालन करने लग जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि बच्चा दंड से बचने के लिए, पनिशमेंट से बचने के लिए कार्य कर देता है तो कौन सी अवस्था में आएगा वो, तो दंड आज्ञा पालन अभिमुखता के अंदर आएगा। ओके, और दूसरी अवस्था जो थी वो थी आपकी साधनात्मक यानी कि आपका संपेक्ष अभिमुखता, जिसे आप इंस्ट्रूमेंटल, ध्यान रखिएगा नाम अच्छी तरीके से, इंस्ट्रूमेंटल रिलेबिलिटी ऑपरेटेशंस। ओके, इसमें क्या होता है तो इसमें आपकी गिव एंड टेक की प्रवृत्ति होती है, मतलब यदि किसी काम के बदले उसको कुछ लाभ होगा तब वो काम करेगा, लेकिन अगर उसको काम के बदले कोई लाभ नहीं होगा तो वो कोई काम नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल कि आप अपने बच्चे को पैसे देते हो, बोलते हो बेटा ले दस रुपए, दुकान पर जाइए सामान लेकर आ, तो बच्चा बोलेगा मुझे क्या मिलेगा, तो आप बोलते हो इस दस रुपए में दो रुपए बचेंगे वो तू रख लियो। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, बच्चा कार्य जभी करेगा जब उसको उस काम के बदले कुछ मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल के रूप में कि एक बच्चे की पीठ में खुजली हो रही है तो वो दूसरे से बोलता है कि तू मेरी पीठ पे खुजली कर दे, मैं तेरी पीठ पे खुजली कर दूंगा। मतलब गिव एंड टेक, मैं कुछ करूंगा तो तू भी मेरे लिए कुछ कर। ओके, ऐसा होगा तो वो करेगा, नहीं तो वो नहीं करेगा। ओके, तो ये दो अवस्थाएं आती हैं इसके अंतर्गत। तो ये था आज का पहला लेवल, आपका पहला स्तर। ओके, चलिए आप दूसरे वाले स्तर की बात करते हैं, वो है आपका परंपरागत स्तर यानी कि कन्वेंशनल लेवल। इसमें जो बच्चे आते हैं वो आते हैं आपके 9 वर्ष से लेकर 12 वर्ष के बच्चे। पहले में थे जन्म से 9 वर्ष, इसमें है आपके 9 से 12 वर्ष। इसमें जो होती है बच्चे के ऊपर अभिप्रेरणा जो होती है वो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होता है, मतलब जो बच्चा होता है वो अपने आप क्या करता है, पूरा का पूरा आपका मोटिवेट होता है, अपने रुचि के अनुसार पूरा वो अभिप्रेरित होता है। लेकिन उसके ऊपर जो कंट्रोल होता है, नियंत्रण होता है, वो अभी भी किसी बाहरी रूप से होता है, चाहे टीचर का हो, पेरेंट्स का हो, समाज का हो, लेकिन नियंत्रण जो होगा वो अभी भी बाहरी रूप से होगा। कैसे, अभी आपको हम बात कर लेते हैं इसके बारे में। सबसे पहले कि इसमें माता-पिता द्वारा दिया जाने वाला नैतिकता संबंधित ज्ञान परिवर्तन होने लगता है और यह अवस्था भी जो होती है वो दो भागों में बटी होती है। तो ध्यान रखिएगा तीनों स्तर जो है आपके, तीनों लेवल जो है वो दो दो अवस्थाओं में बटी हुई है, तभी तो दो दो मिलाकर छह हो जाएंगे और तीन आपके लेवल हो जाएंगे। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस अवस्था में जो माता-पिता द्वारा जो नैतिकता का संबंधित ज्ञान दिया जाता है उसमें चेंज आने लग जाते हैं, परिवर्तन आने लग जाते हैं। क्या क्या, तो ध्यान रखिएगा सबसे पहले इसके अंदर दो आपके अवस्थाएं आती हैं। कौन कौन सी, पहला आपका परस्पर एकरूप अभिमुखता और दूसरा आपका अधिकार संरक्षण अभिमुखता। ओके, तो ये दो प्रकार की इसकी अवस्थाएं आती हैं। दोनों को अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा मैं आपको। पहले हम बात कर लेते हैं अपने परस्पर एक रूप अभिमुखता के बारे में। इसमें क्या होता है, तो इसमें बच्चे के अंदर नाइस बॉय एवं नाइस गर्ल की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। अगर आपसे पूछा जाए कि अच्छे लड़के और अच्छे लड़की बनने की प्रवृत्ति कौन सी अवस्था में देखने को मिलती है, तो वो तीसरी अवस्था परस्पर एक रूप अभिमुखता के अंदर देखने को मिलती है।
कैसे? तो देखा होगा आपने, कई बच्चे, आपने कई बार ऐसा होगा कि पेरेंट्स अपने बच्चों को बोलते हैं, ओए मेरा बच्चा कितना प्यारा है, कितना अच्छा है, ले बेटा ये जाकर काम कर दियो। तो बच्चों को आप हल्का सा क्या कर रहे हो, वहां पर आप पुचकार रहे हो कि हाय मेरा बच्चा कितना प्यारा है, सबसे अच्छा है, सारी बातें हमारी मानता है, ऐसे करके आप उससे काम करवा रहे हो। तो बच्चा क्या होगा, नाइस बॉय नाइस गर्ल की प्रवृत्ति को बचाने के लिए, मतलब आपने उसको पहले बोल दिया, पुचकार दिया कि मेरा बच्चा कितना अच्छा है, कितना प्यारा है, सारी बातें मानता है अपनी मम्मा की, तो वहां पर वो बच्चा क्या करेगा, अपनी नाइस बॉय नाइस गर्ल की, मतलब अच्छे लड़के अच्छी लड़की की प्रवृत्ति को बचाने के लिए आप जो उसे काम बोलोगे ना, वो काम उस काम को वो कर देगा, और वहीं पर आप उसे गुस्से में बोलोगे तो वो काम को करने से मना कर देगा। ओके, तो वो जो उसकी आप एक बोल सकते हो उसकी जो स्टैंडर्ड है, उसका जो नाइस बॉय नाइस गर्ल की प्रवृत्ति है, उसको बचाने के लिए कि अगर मैं यहाँ पर काम करने से मना कर दूं तो मेरे घर वाले, मेरी मम्मी, मेरे पापा जो है वो मुझे नाइस बॉय नाइस गर्ल मतलब अच्छा लड़का अच्छी लड़की मानना बंद कर देंगे। इसलिए उसको आप उस टाइम पर कोई काम बोलोगे तो वो काम भी आराम से कर देगा। ओके, तो ध्यान रखिएगा कौन सी अवस्था में अच्छे लड़के या अच्छी लड़की की प्रवृत्ति देखने को मिलती है, तो वो मिलती है आपकी दूसरे लेवल में, तीसरे स्तर में। ओके, और चौथा है आपका अधिकार संरक्षण अभिमुखता। यहाँ पर क्या होता है, तो यहाँ पर जो बच्चा होगा, यहाँ पर जो व्यक्ति होगा ना, वो समाज के नियमों को सर्वव्यापी मानता है। मतलब जो समाज में नियम है वो नियम को ही सबसे ज्यादा सही मानेगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हैंस ने रात में जाकर चोरी कर ली, तो यहाँ पर जो व्यक्ति होगा ना वो ये मानेगा कि हैंस ने क्या करा, गलत करा। वो भले केमिस्ट ने वो भी गलत कर रखा था कि दो सौ डॉलर वो आपके डेढ़ सौ डॉलर वो एक्स्ट्रा मांग रहा था, लेकिन हैंस ने और गलत करा कि उसने चोरी करी, क्योंकि समाज का नियम है कि चोरी करनी क्या है, गलत बात है, उसको दंड मिलेगा ही मिलेगा। तो इस अवस्था के जो बच्चे होते हैं वो हैंस को गलत मानते हैं। ओके, क्यों? क्योंकि इस अवस्था के जो बच्चे होते हैं वो सर्वव्यापी मानते हैं समाज के नियमों को कि चोरी करना गलत बात है, किसी को मारना गलत बात है, किसी को सताना गलत बात है, हर चीज नियम के अनुसार करने की वो मान चलते हैं। वो यही मानते हैं कि हमें जो नियम बनाए गए हैं समाज के वो सर्वव्यापी है, हमें किसी भी हालत में उस नियमों का पालन करना ही पड़ेगा। ओके, और थर्ड आपका स्तर था, लेवल था उत्तर परंपरागत स्तर, जिसे आप पोस्ट कन्वेंशन लेवल भी कहते हो, जिसमें आपके जो बच्चे आते हैं वो 12 वर्ष के ऊपर जो बच्चे होंगे ना वो इस अवस्था के अंदर आते हैं। और यहाँ पर आते आते जो अभिप्रेरणा होता है वो भी बच्चे का आंतरिक रूप से हो जाता है, और जो नियंत्रण होता है बच्चे के उत्तर ऊपर वो भी अपना आंतरिक रूप से हो जाता है। मतलब अभिप्रेरणा भी वो अपने ऊपर जो उसका मोटिवेट होता है वो भी अब उसके खुद के अंदर से आता है, खुद वो सारे काम को करने के लिए प्रेरित होता है। और जो उसके ऊपर नियंत्रण होता था अब तक बाहरी रूप का, चाहे वो टीचर का हो, पेरेंट्स का हो, लेकिन यहां पर आकर जो बच्चा होता है वो आंतरिक रूप से उसके पूरी की पूरी यहां पर अपने नियंत्रण हो जाता है। मतलब अगर उसने कोई गलत काम करा है तो उसका कंट्रोल भी उसके उसका खुद का था उस पर, अगर कोई अच्छा काम करा है तो उसका भी कंट्रोल उसके खुद का ही था। ओके, तो इस अवस्था को भी आपकी, आपके इस स्तर को भी आपकी दो अवस्थाओं में बांटा है। कौन कौन सा? पहला आपका सामाजिक संपर्क अभिमुखता और दूसरा मतलब लास्ट यानी कि छठा है आपका सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिमुखता। ओके, तो ये थे आपका पांचवा और छठा। तो देख सकते हो तीन आपके स्तर लेवल कौन कौन से थे, पूर्व परंपरागत, परंपरागत और उत्तर परंपरागत। और पांचवी आपका अवस्था क्या है, सामाजिक संपर्क अभिमुखता। तो ये सामाजिक संपर्क अभिमुखता क्या होती है, तो इसमें जो होती है ना वो एक तरीके से मान लो कि एक एग्जाम्पल के तौर पर कि आप है ना वोट देने जा रहे हो, क्या करने जा रहे हो, इलेक्शन कर में आप अपना वोटिंग देने जा रहे हो और वोटिंग जाते समय आपने सोचा कि मैं इसको दूंगा वोट, क्यों? क्योंकि ये मुझे अच्छा लगता है, ये सही पर्सन है, हम इसको वोट देंगे। लेकिन रास्ते में जाते जाते आपने देखा कि कुछ लोगों के ग्रुप जो है वो आपस में बात कर रहे थे कि इस आपने एमएलए ने, इस विधायक ने अच्छा काम करा है, हम इसको वोट देंगे। तो वहां पर काफी सारे ग्रुप के जो पर्सन थे वो कह रहे थे कि हम सारे के सारे इसको वोट देंगे। तो आप वहां पर गए, थोड़ी देर आपने उनकी बातें सुनी और आपने अपना भी नियम बदल लिया कि नहीं यार इस पर्सन ने अच्छा काम करा है तो मैं भी इसी को ही वोट दूंगा। मतलब सोचकर कुछ और आए थे, लेकिन जब आपकी ज्यादा लोगों को सहमति किसी और लोगों के प्रति किसी और व्यक्ति को वोट देने की हुई तो आप भी उन्हीं के साथ हो गए। ओके, तो वहां पर क्या कर लिया, वहां पर कि जहां पर आपकी ज्यादा लोगों की क्या होगी, नैतिकता का जो विचार होगा, जो ज्यादा लोग होंगे वहां पर जो उनका विचार होगा, आप उसी तरीके के अपने विचार को परिवर्तित कर लेते हो। ओके, तो यहां पर आपका क्या कहलाता है, समूह के ऊपर डिपेंड करता है कि समूह किसकी ओर जा रहा है। जैसे कि आपने देखा होगा कई बार आपने कि कई ज्यादा जो लोग होते हैं खराब खाने को भी अच्छा बताने लग जाते हैं, तो आपको जो खराब लग रहा था ना आप भी पीछे से बोल देते हो नहीं यार हाँ अच्छा अच्छा है। क्यों? क्योंकि आप जो पूरा का पूरा भीड़ था उससे अलग नहीं होना चाह रहे थे। ओके, तो उसी को क्या कहा जाता है, सामाजिक संपर्क अभिमुखता कहा जाता है। और आखिरी यानी कि जो छठी अवस्था थी वो थी आपकी सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिमुखता। अब इसमें क्या होता है, तो इसमें जो बच्चे के अंदर ज्ञान आ जाता है वो पूर्ण रूप से आ जाता है। मतलब बच्चे का जो नैतिक निर्णय होता है उसकी अंतरात्मा पर निर्भर करता है, ना ही वो भीड़ के ऊपर निर्भर करता है, ना ही वो मैच्योरिटी के अंदर यानी कि जिसकी ज्यादा सलाह होगी, जितना ज्यादा ग्रुप होगा, ना ही उसके ऊपर निर्भर करता है और ना ही किसी और चीज के ऊपर। बच्चे का जो नैतिक निर्णय होगा ना उसकी अंतरात्मा पर निर्भर करता है। अगर उसको वो अच्छा लगेगा तो वो सही मानेगा, अगर गलत लगेगा तो वो उसे गलत ही मानेगा। ओके, फॉर एग्जाम्पल कि आपके सामने कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो ऐसे मरने की कगार पर है, जो कि गुंडा है, मर्डरर है, तो वहां पर आपकी नैतिकता के ऊपर निर्भर करता है कि आप उसको बचाने के लिए हॉस्पिटल ले जाओगे या नहीं ले जाओगे। लेकिन अधिकतर 99.9% जो होता है वो व्यक्ति यही मानते हैं कि नहीं बचाना, जब ये दूसरों को लोगों को मारता था, जब इसने कुछ नहीं सोचा तो मैं इसकी जान क्यों बचाऊं। मतलब आपकी खुद की अंतरात्मा के ऊपर निर्भर करेगा कि मुझे वो करना है या नहीं करना। ओके, तो उसी को क्या कहा जाता है, आपका सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिमुखता कहा जाता है। ओके, तो ये था आपका पूरा का पूरा कोहलबर्ग का सिद्धांत। कोहलबर्ग के साथ साथ जो ये आपका नैतिक विकास का सिद्धांत था वो एक जीन पियाजे ने भी दिया था। ध्यान रखिएगा, कोहलबर्ग का सिद्धांत जो है वो नैतिक विकास के ऊपर है। अगर आपसे पूछा जाए कि नैतिक विकास का सिद्धांत किस किस ने दिया है तो ध्यान रखिएगा कोहलबर्ग ने तो दिया ही दिया है, साथ में पियाजे ने भी दिया है। पियाजे की जो थ्योरी थी नैतिक विकास की वो मैं आपको एक अलग सेपरेट वीडियो में करवाऊंगा, वो भी काफी अच्छी थ्योरी थी। ओके, तो ये तो हो गया आपका पूरा का पूरा थ्योरी। लेकिन जो कोहलबर्ग के नैतिक विकास की सिद्धांत था इसकी आलोचना भी करी गई थी, इसको कुछ क्रिटिसाइज भी करा गया था। क्यों करा गया था, चलिए एक बार उसको देख लेते हैं। तो टॉपिक लिख लीजिए अपना कि कोहलबर्ग के नैतिक विकास की आलोचनाएं, कि क्रिटिसाइज क्यों करा गया था। पहला कि कोहलबर्ग ने नैतिक उत्तर यानी कि जो नैतिक विकास के सिद्धांत में बच्चों के सामने दुविधा रखी और बच्चे उससे निकलने के लिए कर रहे थे, उसने केवल लड़कों से उत्तर प्राप्त करे थे। सबसे पहला नेगेटिव पॉइंट तो यही था कि कोहलबर्ग ने केवल ये जो परीक्षण करा था वो लड़कों के ऊपर करा था। अगर कोहलबर्ग यहीं पर ही वो लड़कियों के ऊपर प्रयोग करता तो उसको कुछ उत्तर अलग मिलते। क्यों? क्योंकि लड़कियां जो होती है ना वो अपनी स्वतंत्रता के ऊपर ज्यादा नियंत्रण पा लेती है। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा कि आज भी भारतीय देशों में कि रात के सात बजने के बाद जॉब करती हैं वो अलग बात है, सात बजने के बाद घर से बाहर लड़कियां नहीं निकलती और लड़के रात रात भर घूमते रहते हैं। क्यों? तो यहां पर आज भी जो है वो लड़कियां जो होती हैं वो अपनी स्वतंत्रता के ऊपर ज्यादा नियंत्रित कर लेती है। और कई बार आपके घर वाले भी बोलते हैं कि छोड़ ना, वो लड़का है, तू समझ जा, समझदार है, तू तो समझ जाएगी। तो आपने देखा ना, तो यहां पर अगर वो लड़कियों से इसी प्रकार की नैतिक दुविधा में रखता तो कुछ और उत्तर देखने को उसको मिलते। ओके, वहीं पर ही कोहलबर्ग ने जो नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था ना, वो यूरोपियन संस्कृति के ऊपर दिया था, ना कि भारतीय संस्कृति, ना कि अफ्रीकन संस्कृति और ना ही किसी और प्रकार की संस्कृति के ऊपर। तो अगर ये यूरोपियन संस्कृति को छोड़कर किसी और संस्कृति के ऊपर ये पूरा का पूरा परीक्षण करते तो भी इनको कुछ अलग उत्तर मिलने के चांसेस थे। ओके, तो मेन आपके क्रिटिसाइज जो करा जाता है वो इन्हीं दो बिंदुओं को लेकर करा जाता है कि इन्होंने पूरा का पूरा जो प्रयोग करा था वो लड़कों के ऊपर करा था और यूरोपियन संस्कृति के ऊपर करा था, ना कि भारतीय कल्चर, भारतीय संस्कृति या अफ्रीकन संस्कृति पर करते तो कुछ और उत्तर इनको देखने को मिलते। ओके, तो ये था आपका पूरा का पूरा कोहलबर्ग का सिद्धांत, आपका नैतिक विकास का सिद्धांत। तो ये तो हो गया आपकी थ्योरी। चलिए अब यहां से कुछ क्वेश्चंस लगाकर देखिए कि अब तक आपको ये पूरी की पूरी थ्योरी में क्या समझ में आया। तो आज का पहला प्रश्न कि कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे डैश चिंतन करते हैं। तो सही और गलत के बारे में बच्चा कौन सी अवस्था में आकर किस प्रकार की चिंतन करता है? तो यहाँ देखो अवस्था तो नहीं है लेकिन कुछ और है, उत्तर ढूंढने की कोशिश करते हैं। पहला, अलग आयु से अलग तरीके से, दूसरा अलग चरणों में समान रूप से, तीसरा संदर्भ के अनुसार, या चौथा अभिभावकों द्वारा प्रदत्त निर्देशन के अनुसार। तो देखते ही लगा लीजिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही होगा कि अलग आयु में अलग तरीके से, जैसे जैसे आपकी अवस्था बढ़ रही थी, जैसे कि जन्म में आपका पनिशमेंट के डर के मारे आप कार्य कर रहे थे, लेकिन धीरे धीरे आपने कार्य में क्या हो गया, आत्मनिर्भर हो गए। मतलब जब छोटे थे तो पनिशमेंट से डरने डर के बचने के लिए कार्य कर रहे थे और एंड में आपका जो मन कहता था उस प्रकार के कार्य करते थे। इसलिए अलग आयु में अलग तरीके से सही और गलत के बारे में आप सोचते हो। ओके, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरित्र का विकास होता है, तो चरित्र का विकास किसमें होगा? इच्छा शक्ति द्वारा, बर्ताव एवं व्यवहार द्वारा, नैतिकता द्वारा या फिर इनमें से सभी। तो देखते ही लगा लीजिए ऑप्शन नंबर फोर्थ, इनमें से सभी, क्योंकि इच्छा शक्ति होगी उसके ऊपर भी निर्भर करता है कि आपकी will power क्या है, आपका बर्ताव, आपका व्यवहार, वो तो नैतिकता ही होती है, चरित्र ही होता है आपका, और नैतिकता पूरा मोरल डेवलपमेंट हमने पढ़ा, वो नैतिकता का सिद्धांत। तो तीनों के तीनों पॉइंट बिल्कुल सही थे, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। Okay, next question, Lawrence Kohlberg के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालय के बच्चों के किन चरणों का अनुसरण करते हैं? तो प्राथमिक विद्यालय के बच्चे, प्राथमिक विद्यालय यानी कि एक से लेकर पांचवी तक, और वो कौन सी अवस्था में होते हैं? तो वो आपके वही छह सात आठ वर्ष की उम्र में होते हैं। और छह सात और आठ वर्ष की उम्र कहाँ आती है? पहली अवस्था पूर्व परंपरागत स्तर में। वहां पर अवस्था क्या थी? जन्म से लेकर नौ वर्ष। तो उसके अंदर कौन कौन से आपके चरण आते थे? तो पहला तो आता था आपका आज्ञा पालन एवं दंड अभिमुखता, मतलब दंड से बचने के लिए आप कार्य को करने के लिए तैयार हो जाते थे, पहला ये आता था। और दूसरा आता था आपका व्यक्तित्व और विनिमय, ये भी आपका उसी चरण का आपका दूसरी अवस्था थी। ओके, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा इस हिसाब से? ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। पहला और दूसरा जो था ये आपके पहले चरण की बात की गई थी। ओके, तो व्यक्तित्व और विनिमय मतलब देखो यहां पर क्या है, इसका एक और नाम यही था साधनात्मक संपेक्ष अभिमुखता। इंग्लिश में हमेशा इंस्ट्रूमेंटल रिलेबिलिटी ओरिएंटेशंस मिलेगा आपको, लेकिन हिंदी में भी आपका एक नाम यही है, ये भी नाम है उसका ध्यान रखिएगा, साधनात्मक संपेक्ष अभिमुखता भी है और व्यक्तित्व और विनय भी है। ओके, मतलब कोई काम करने के लिए अगर उसको कुछ मिलेगा तो वो काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। ओके, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अच्छा लड़का अच्छी लड़की की उन्मुख होना संकेत है, मतलब nice boy and nice girl की प्रवृत्ति कहाँ देखने को मिलती है? तो वो आपके सेकंड स्तर, सेकंड लेवल में देखने को मिलती है और थर्ड अवस्था में, परस्पर एकरूप अभिमुखता में। लेकिन यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर जो दे रखा है वो लेवल के हिसाब से दे रखा है, अवस्था के हिसाब से नहीं दे रखा। ओके, तो आप देख सकते हो पूर्व लोक संगत नैतिकता का ध्यान रखिएगा, आप पूर्व परंपरागत देखने को भी मिल सकता है या लोक संगत भी देखने को मिल सकता है। ओके, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। लोक संगत नैतिकता का जो होता है उसी को ही परंपरागत स्तर या फिर कन्वेंशनल लेवल भी बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो था इसी के अंदर आपका अच्छा लड़का और अच्छे लड़की की प्रवृत्ति देखने को मिलती थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन बालक में नैतिक मूल्य के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो इनमें से किस दो, किसके द्वारा बच्चे के अंदर नैतिक मूल्य का विकास होता है? प्रार्थना सभा के द्वारा, सही समाजीकरण के द्वारा, बुद्धि के द्वारा, या फिर सभी विकल्प सही है? तो देखते ही लगा लीजिए ऑप्शन नंबर फोर्थ, सभी विकल्प सही है, क्योंकि सुबह प्रार्थना करने से भी बच्चे के अंदर होती है, सही समाजीकरण मिलेगा उससे, तो उसके अनुसार तो बच्चे के अंदर नैतिक विकास उत्पन्न होगा ही होगा कि बड़ों का सम्मान करना, छोटों का आदर करना, किसको प्रणाम करना, किसको प्रणाम नहीं करना, किस प्रकार की बातें करना, ओके। और साथ ही साथ में आपकी बुद्धि के ऊपर निर्भर तो करता ही है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने बच्चों में नैतिक विकास का अध्ययन किया? तो किसने करा था नैतिक विकास का अध्ययन? कोहलबर्ग ने, पियाजे ने, एक और दो दोनों ने, या इनमें से कोई नहीं? तो मैंने आपको बोला था नैतिक विकास का जो सिद्धांत था वो कोहलबर्ग और पियाजे के द्वारा, दोनों के द्वारा दिया गया है। कोहलबर्ग तो हमने पढ़ लिया, पियाजे भी मैं आपको पढ़ा दूंगा, आपको सारी चीजें अच्छी तरीके से उसमें भी आपको बता दूंगा, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, लेकिन CTET में वहां से क्वेश्चन कम देखने को मिलते हैं, DSSSB में ज्यादा देखने को मिलते हैं उस थ्योरी से। ओके, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वांछनीय व्यवहार में उपरांत शिक्षक बहुत अच्छा कहती है, शिक्षक ने प्रयोग किया, मतलब एक आपने एक बच्चा है आपकी कक्षा में या आपकी सुबह प्रार्थना या आपकी सभा में, वहां पर एक बच्चे ने अच्छा व्यवहार नहीं करा, उल्टा व्यवहार करा, वांछनीय व्यवहार करा, तो वहां पर आपने उस बच्चे को क्या कहा? बहुत अच्छा कहा। तो इस प्रकार का कहना आपका क्या कहलाएगा? प्राथमिक पुनर्बलन, द्वितीय पुनर्बलन, नकारात्मक पुनर्बलन या इनमें से कोई नहीं। तो देखते ही लगाइए ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। सेकेंडरी मोटिवेशन या सेकेंडरी रीइंफोर्समेंट की बात करी गई है, द्वितीय पुनर्बलन की बात करी गई है। अगर आप यहां पर उसको पनिशमेंट दे देते तो बच्चे के अंदर आपके प्रति नकारात्मक व्यवहार हो जाता और अगले बार वो कुछ और भी करने की सोच सकता था, लेकिन यहां पर आपने उसे क्या बोला? बहुत अच्छा। क्या पता उसने बैकफ्लिप मारी हो तो अच्छा, उसने रूल का तो उल्लंघन करा है लेकिन उसने काफी अच्छी तरीके से मारा था उसको। ओके, तो आपने उसको मोटिवेट तो करा, लेकिन साथ ही साथ में आप उसको बाद में समझाओगे कि बेटा ऐसे सुबह सुबह प्रार्थना में नहीं करते या ऐसे क्लास में नहीं करते, तो बच्चा उससे आपके लिए आदर भी उसके अंदर उत्पन्न होगा और नेक्स्ट टाइम वो करेगा भी नहीं उस चीज को। ओके, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोहित ने अजय की डेस्क से ली हुई पेंसिल वापस रख दी क्योंकि उसे पकड़े जाने पर सजा मिलने का डर था। यह कोहलबर्ग के किस स्तर को बताता है या फिर दर्शाता है? तो आप सभी को पता है पनिशमेंट के डर के मारे कौन सा था आपका, वो था आपका पहले लेवल का पहली अवस्था जो थी आपकी पूर्व परंपरागत स्तर। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था, जो कि दंड आज्ञा पालन अभिमुखता था, मतलब दंड से बचने के लिए वो कार्य को नहीं करता था। तो यहां पर बच्चा क्या कर रहा है, सजा से देख रहा है, उसको सजा मिल सकती है, तो इसलिए उसने वापस जाकर उस पेंसिल को वहां रख दिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कि कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्न अवस्था में लोगों की आशा तथा इच्छा पूरी करने के संदर्भ में सही या गलत का निर्णय लेते हैं। मतलब आपकी वह कौन सी अवस्था है जिसमें जो बच्चा होता है वो दूसरी की इच्छा पूरी करने के लिए कि सही है या गलत है, वो कौन सी अवस्था है। तो मैंने आपको बताई थी छठवीं अवस्था जो थी उसके अंदर हम ये देखते थे कि बच्चा एक मर्डरर की जान बचाएगा या नहीं बचाएगा, वो उसके आत्मनिर्भर के ऊपर बात है, उसकी इच्छा के ऊपर निर्भर है। तो पूरा का पूरा कंट्रोल जो होता है वो सही और गलत पर वो बच्चे के ऊपर होता है। तो वो कौन सी अवस्था में होता था? तो वो आपकी तीसरी अवस्था, यहाँ पर आपकी लेवल की बात करी जा रही है, ओके। तो वो तीसरी अवस्था में होती थी, थर्ड लेवल की तो थी वो, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कोलबर्ग का विकास सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है? मतलब कि कोलबर्ग ने कौन से विकास का सिद्धांत दिया था? तो वो नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था, मोरल डेवलपमेंट दिया था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था, ओके। तो ये थे आपका पूरा का पूरा कोहलबर्ग की थ्योरी और साथ ही साथ में उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। बाकी आपकी जो जीन पियाजे का आपका दिया गया था आप वो मोरल डेवलपमेंट, वो भी मैं आपको करवा दूंगा, वो भी आपको पूरी की पूरी चीजें मिल जाएगी। और वाइगोत्स्की की थ्योरी मिस होगी थी, वो भी मैं आपको करवा दूंगा, ओके। तो ये था दोस्तों आज का हमारा पूरा का पूरा टॉपिक मोरल डेवलपमेंट के बारे में। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अगर वीडियो से रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो या किसी प्रकार का आपका सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर लिखिएगा, मैं आप सभी के मैसेज को जरूर रीड आउट करता हूं। और साथ ही साथ में इससे पहले वाली अगर आपने थ्योरीज नहीं देखी है तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां जाकर देख सकते हो, या कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट आपको देखने को मिल जाएगा, वहां जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हो, ओके। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।